So hello everyone, welcome again. तो मैं बताना चाहूँगा कि कल का लेवल्स क्या है, कल कौन से लेवल्स पे आप ट्रेड कर सकते हो। तो देखो, एक ये वाला हमारा रेजिस्टेंस का लेवल होगा, ठीक है, आप नोट कर लेना लेवल्स। ये हमारा Nifty में हो गया, ये हमारा, ये भी हमारा Nifty में हो गया, ये रेजिस्टेंस का लेवल है। अब देखो मार्केट कल आए यहाँ नहीं आए पता नहीं, बट लेवल्स मैं आपको दिखा दूँ, आप लेवल्स नोट कर लो, ठीक है। देखो ये लेवल्स हो गया, ये वाला लेवल हो गया और एक ये वाला लेवल हो गया। ये तीन लेवल पे अगर मार्केट कल आती है, रिएक्ट करती है तो मैं सेलिंग करूंगा, ठीक है। और ये लेवल्स पे आती है तो हम बाइंग का सोचेंगे, बट वही है कि बाइंग का सोचेंगे, बट देख रहे हो गैप काफ़ी ज़्यादा है, तो जब तक अगर फ्लैट खुलती है तब तो सेलिंग की अपॉर्चुनिटी मिलेगी, ठीक है। अब देख रहे हो अगर ये फ्लैट खुलती है तो सेलिंग की अपॉर्चुनिटी मिलेगी, ठीक है। अगर बाइंग, अगर ये गैप डाउन खुलती है, जैसे यहाँ खुलती है, तो यार अगर इधर जाती है तो मैं सोचूंगा सेल करने का, अगर इधर जाती है तो मैं बाई करने का सोचूंगा। सिंपल सा सेटअप है, आप लेवल्स नोट कर लो अगर करना चाहो तो। और मैं स्ट्रैटेजी अपनी नहीं बदलूंगा, ठीक है। लॉस हो गया आज, ठीक है, बहुत बड़ा लॉस नहीं है। मैंने एक वीडियो देखा उसने पाँच लाख का लॉस किया था, तो रिस्क मैनेजमेंट यार सबका अपना अपना होता है, उसका कैपिटल भी बड़ा था, ठीक है। तो अपना लॉस काफ़ी छोटा होता है, स्मॉल एसएल होता है। तो ये हमारा हो गया Nifty का इंपॉर्टेंट लेवल्स, और ये हो गया रेजिस्टेंस, और ये हो गया हमारा सपोर्ट। ये देखो bank Nifty का देख लेते हैं। देखो अब ये bank Nifty का इंपॉर्टेंट लेवल्स है। अब यहाँ पे मार्केट आएगी कल, अगर गैप अप खुलती है, अगर गैप अप खुलती है यहाँ के आसपास तो मैं सेलिंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढूंगा, ठीक है, यहाँ के आसपास या यहाँ के आसपास सेलिंग की अपॉर्चुनिटी रहेगी। अगर फ्लैट खुलती है तो फिर वेट करूंगा, या तो इधर जाए या तो इधर जाए, ठीक है ना। अगर ये यहाँ पे खुल जाती है, ठीक है, इस लेवल पे खुलती है तो मैं बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढूंगी ढूंढूंगा जहाँ जैसे मार्केट यहाँ पे आएगी तो मैं बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढूंगा। सिंपल सा ये सेटअप है हमारा। अब देखो मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट कुछ बता दूं, जैसे आज लॉस हो गया तो काफ़ी लोग ऐसा करते हैं, देखो एज अ बिगिनर सब लोग ये गलती करते हैं, मैं भी करता था कि आप सेटअप बदलने लगते हो, ठीक है। तुरंत में कभी वी वैप पे ट्रेड करने लगोगे, कभी मूविंग एवरेज पे ट्रेड करने लगोगे, इसमें लॉस हुआ तो इसमें ट्रेड करोगे, इसमें लॉस हुआ तो इसको छोड़ दोगे, फिर किसी और के कोर्स में भाग जाओगे, ठीक है, किसी के कोर्स में भाग जाओगे कि सिखा दो ऐसा वैसा, तो ये मत करो, ठीक है। सबसे पहले क्या होता है आपका इंपॉर्टेंट रिस्क मैनेजमेंट। पूरी वीडियो के लिए इंपॉर्टेंट लर्निंग के लिए ये वाला वीडियो देखो, मैं चैनल पे काफ़ी सारा वीडियो डाला हुआ है, देखो काफ़ी सारा वीडियो डाला है। आप एक लर्निंग के लिए ये वाला वीडियो देखना, ये आज का वीडियो, ठीक है, जिसमें एक हज़ार हमारा लॉस हुआ हुआ है। ये वीडियो को देखना, इसमें मैंने काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि क्यों हम लोग को हमेशा सेटअप अपना चेंज नहीं करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि आप उसी सेटअप से प्रॉफिट बना रहे हो, एक दिन लॉस हो गया तो इसका ये मतलब नहीं है। क्या आपका पूरा मंथ ग्रीन में था थर्टीन हंड्रेड प्लस प्रॉफिट, ठीक है, थर्टीन हंड्रेड प्लस प्रॉफिट। और दिखाता हूँ मैं, देखो थर्टीन, फिर से थर्टीन हंड्रेड प्लस प्रॉफिट, ठीक है। तो मैं वही बोल रहा हूँ, मैं पीएनएल नहीं दिखा रहा अपना, ठीक है, आप समझ लो। देखो eleven hundred plus profit, nine hundred plus profit, तो क्या आप प्रॉफिटेबल थे उस सेटअप से? तो हाँ थे, तो फिर उसको छोड़ो मत। एक दो दिन मार्केट हर सेटअप पे देखो काम नहीं कर सकती, ठीक है, हर दिन हर सेटअप काम नहीं कर सकता। बस बात क्या है, आपका रिस्क मैनेजमेंट। तो आप रिस्क मैनेजमेंट अपना देखते हुए काम करो और सेटअप चेंज मत करो। आप ये वाली वीडियो देखना, आप ये वाली वीडियो ज़रूर से देखना, इसमें आपको पता चलेगा। और इस वीडियो पे यार काफ़ी सारा व्यू आया है, ठीक है, ईटीएफ वाली स्ट्रैटेजी पे काफ़ी अच्छी स्ट्रैटेजी है ये, तो व्यूज़ तो काफ़ी सारा आया है यार। सब्सक्राइब भी कर दो थोड़ा, सब्सक्राइबर बहुत कम है और व्यूज़ देखो काफ़ी आ रहे हैं वीडियो में, तो सब्सक्राइब भी कर दो, ठीक है। देखो काफ़ी सारे व्यूज़ आते हैं, कुछ कुछ वीडियो में काफ़ी अच्छे व्यू आ रहे हैं, टू ट्वेंटी फोर आ रहे हैं, टू हंड्रेड नाइन आ रहा है, तो सब्सक्राइब भी कर दो यार, ये मेरा आपसे रिक्वेस्ट रहेगा। और ठीक है, मैंने इंपॉर्टेंट लेवल्स बता दिए और मिलते हैं कल के मार्केट में, जैसा मार्केट होता है फिर कल वीडियो मिलते हैं, ठीक है, थैंक यू।